तो WordPress में ब्लॉग कैसे बनाते हैं, इस वीडियो सीरीज में अब तक हमने काफ़ी सारी चीज़ें कर लिया है। हमने डोमेन परचेस कर लिया है, हमने होस्टिंग परचेस कर लिया है, डोमेन को हमने होस्टिंग के साथ लिंक भी कर दिया है। तो यहाँ पे मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया था कि इसका जो नेम सर्वर का डिटेल्स है वो मैंने यहाँ पे अपडेट कर दिया है। अब हमको क्या करना है, अब जब तक ये जो डोमेन का जो प्रोपागेशन कंप्लीट होता है तब तक हम क्या करेंगे, HostGator का जो cPanel है उसमें लॉगिन करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि cPanel कैसा होता है। cPanel का एक जो ट्यूटोरियल है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब cPanel क्या है वो हमको उसका लिंक हमको कहाँ मिलेगा, आपके पास HostGator का जो अकाउंट है वो परचेस करने के बाद जो ईमेल आया है उसी ईमेल में आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाइए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैनेजिंग योर website, तो उसके अंडर में काफ़ी सारे यूआरएल्स दिए हुए रहेंगे, ठीक है। तो स्टार्टिंग में क्या होगा, देखिए आप ten reviews dot in slash cPanel ये भी टाइप कर सकते हो cPanel में लॉगिन करने के लिए, पर मैंने अभी तक हम मेरा जो डोमेन है इसको एक्टिवेट नहीं किया, इसमें मतलब वेबसाइट को लोड नहीं किया, तो ये वाला जो यूआरएल है ये फिलहाल काम नहीं करेगा। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, ये जो आईपी बेस्ड यूआरएल है आप इसको क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जो लॉगिन आईडी और पासवर्ड ही मांगेगा, यहाँ पे लॉगिन आईडी पासवर्ड दिया हुआ है, आप इसको लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आप तुरंत इसका जो अकाउंट का जो लॉगिन आईडी पासवर्ड है वो चेंज कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक आर्बिट्रेरी पासवर्ड देखिए, रैंडम पासवर्ड जनरेट हो गया, तो ये पासवर्ड को आप यहाँ पे चेंज कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर हम अभी HostGator का जो cPanel है उस उस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करके उस अकाउंट में लॉगिन करके मैं आपको डिटेल में बता देता हूँ, डिटेल में दिखा देता हूँ कि cPanel के अंदर हम क्या क्या कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे cPanel का जो पेज है वो खुल गया है। मैं यहाँ पे आपको लॉगिन करके फिलहाल दिखा देता हूँ। तो ये हम HostGator का cPanel के अंदर लॉगिन कर चुके हैं। आप कोई भी होस्टिंग खरीदिए, जितने भी Shared Hosting है उनके जो सी पैनल्स होते हैं वो लगभग सिमिलर ही होते हैं। अब ये cPanel क्या होता है, cPanel मतलब एक ऐसा इंटरफेस होता है जहां से आप आपका पूरा जो होस्टिंग अकाउंट है, आपके जितने भी वेबसाइट्स है, इनके रिलेटेड जो मैनेजमेंट है वो सारी चीज़ों को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे आइटम्स हैं, आपके पास अगर वक्त है, आप अगर जानना चाहते हो, सीखना चाहते हो तो डेफिनेटली आप थोड़ा सा टाइम स्पेंड कीजिए, आपको आसानी से सारा डिटेल्स समझ में आ जाएगा। मगर एज ए बिगिनर हम जब एक WordPress में ब्लॉग बना रहे होते हैं तो हमको ये सारी चीज़ों में मतलब अगर नहीं भी पता है तो इसमें कोई दिक्कत है नहीं, थोड़ी बहुत चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जो मैं इन इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला जो ऑप्शन आप देख सकते हैं फाइल्स, फाइल्स के अंदर File Manager बोल के एक सेगमेंट है। तो शुरुआती दिनों में आपको ये पता ना हो तो भी चलेगा, बट मैं अगर इसमें क्लिक करके आपको दिखा दूँ तो ये आपको एक स्ट्रक्चर दिखाएगा। मतलब ये जैसे हमारा लैपटॉप या कंप्यूटर में जैसे हम फोल्डर्स को अरेंज करके रखते हैं, तो ये एक्चुअल में वही चीज़ आपको दिखाता है। ये जो पब्लिक अंडरस्कोर एच होता है उसके अंदर हमारे सारे वेबसाइट्स के फाइल्स रहते हैं। आप जितने भी डोमेन्स आप यहाँ पे ऐड करोगे आपके आप होस्टिंग में, उतने ही फोल्डर्स यहाँ पे क्रिएट हो जाए। जैसे मेरा अभी जो इस cPanel में जो प्राइमरी डोमेन है वो है टेन रिव्यूज डॉट इन, तो यहाँ पे एक ही डोमेन है। मैं अगर एक और डोमेन ऐड करता हूँ इसमें Addon Domain के जरिए, तो यहाँ पे क्या होगा, एक फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। बट आप यहाँ पे नहीं कर सकते क्योंकि ये वाला जो प्लान है मेरा वो सिंगल वेबसाइट होस्टेड वाला प्लान है, तो यहाँ पे आप नहीं कर सकते। अगर आपने मल्टी डोमेन वाला जो होस्टिंग प्लान है वो खरीदा होता तो आप यहाँ पे नीचे ये जो डोमेन है इसके अंदर Addon Domain वाले सेगमेंट में आके आप यहाँ पे उस डोमेन को ऐड कर सकते थे। ऐड करने के बाद यहाँ पे वो एक फोल्डर बन के आ जाएगा। तो बस नॉलेज और इन्फॉर्मेशन के लिए मैं इस इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे शेयर किया हूँ। फिर इसके अलावा जो बाकी सारे जो चीज़ें हैं आप चाहे तो देख सकते हैं, बट फिलहाल हमें हमारे लिए ये ज़रूरत नहीं है। डेटाबेस वो भी हमारे लिए ज़रूरत नहीं है, नॉलेज के लिए आप ज़रूर देख सकते हैं। मतलब हम जितने भी वेबसाइट बनाएंगे उनमें जितने प्लगइन्स इंस्टॉल करेंगे उन हर एक प्लगइन्स का हर एक चीज़ का एक एक डेटाबेस क्रिएट होता है। तो यहाँ पे P H P my admin के अंडर में उसका एक टेबल क्रिएट हो जाता है। तो इस ये सारी चीज़ें थोड़ी बहुत टेक्निकल हो जाती है, मैं फिलहाल इस पर ज़्यादा डिटेल्स में बात नहीं करने वाला। डोमेन वाले सेक्शन में जैसा कि मैंने बोला कि हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है Addon Domain. अगर आपका होस्टिंग प्लान मल्टी डोमेन वाला होस्टिंग है तो आप यहाँ पे आके इसके अंदर जाके एक एक करके डोमेन नेम्स को यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। अब डोमेन नेम को ऐड करने के लिए जो सबसे बेसिक और पहला क्राइटेरिया है कि उसका डीएनएस रिकॉर्ड चेंज करना है। वो कैसे करना होता है वो मैंने पिछले वीडियो में आपके साथ मतलब शेयर किया हुआ हूँ। नया डोमेन के साथ भी आप वही चीज़ करिए, करने के बाद यहाँ पे आके आपको उसको ऐड करना होगा। अब जैसे कि ये वाला जो डोमेन है, मेरा जो पहला डोमेन है, उसको मुझे ऐड नहीं करना होगा क्योंकि वो जब होस्टिंग खरीद रहे थे हम तो वहाँ पे एज ए प्राइमरी डोमेन वो कंसिडर्ड हो गया, तो वो ऑलरेडी होस्टिंग अकाउंट के साथ ऐड हो गया। उसके अलावा जितने भी नए डोमेन्स आपको यहाँ पे होस्ट करना है वो सारे के सारे को आपको Addon Domain के अंदर जाके आपको ऐड करना है। फिर आता है Subdomains. आप अगर Subdomain बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पे जाके Subdomain बना सकते हो। Subdomain क्या है, Subdomain कैसे बनाते हैं, इसके ऊपर काफ़ी सारे वीडियोस मैंने अपने यूट्यूब चैनल में डाल चुका हूँ, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं, इसके बारे में अच्छे से जान सकते हैं। अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ईमेल। जब मैं डोमेन नेम खरीद रहा था तब मैं आपको बताया था कि हमको ईमेल अकाउंट मतलब गोडैडी से खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ईमेल अकाउंट कैसे बनाते हैं होस्टिंग के साथ वो मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो इस एरिया में आप ईमेल अकाउंट बना सकते हैं। ईमेल अकाउंट्स को फिर वहाँ से मतलब कैसे अलग अलग सेटिंग्स है, जैसे फॉरवर्ड कर सकते हैं, ऑटो रिस्पॉन्डर बना सकते हैं, फिर आप ईमेल जो बिजनेस ईमेल आपका वो भी चेक कर सकते हैं। तो ईमेल अकाउंट कैसे बनाते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको मतलब दिखाने वाला हूँ। नेक्स्ट आप नीचे आ जाइए, यहाँ पे काफ़ी सारे मैट्रिक्स है, मतलब आपका होस्टिंग अकाउंट में जितने भी वेबसाइट्स होंगे उनके विजिटर्स, कुछ एरर है तो बैंडविड्थ कैसे यूटिलाइज हो रहा है, तो ये भी डिटेल्स हमारे लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं फिलहाल। फिर नेक्स्ट आता है सिक्योरिटी वाला। सिक्योरिटी वाले में हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कि एसएसएल वाला जो पार्ट है। अब एसएसएल सर्टिफिकेट क्या होता है, आप अगर मेरा वेबसाइट देखोगे या फिर आज के डेट में कोई भी वेबसाइट देखोगे तो वो एचटीटीपीएस से शुरू होता है, मतलब एक सिक्योर्ड वाला प्रोटोकॉल होता है जो हमें हमारे डोमेन में आज की डेट में चाहिए। तो ये जो एसएसएल होता है, हर होस्टिंग कंपनी अपने आ, hosting प्लान्स के साथ फ्री में एसएसएल देते हैं वो लेट्स एनक्रिप्ट का फ्री एसएसएल देता है, जो कि बहुत ही बेसिक एसएसएल है। अगर आप कोई बिजनेस वेबसाइट या फिर ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना चाहते हो तो आपको पेड एसएसएल लेना पड़ेगा। वहाँ पे आपको वाइल्ड कार्ड एसएसएल या फिर दूसरे टाइप के जो प्रीमियम एसएसएल्स होते हैं जिनकी सिक्योरिटी सबसे ज़्यादा होती है, तो वो आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा। मगर फ्री में ब्लॉग स्टार्ट करने के लिए यहाँ पे आपको लेट्स एनक्रिप्ट का फ्री वाला एसएसएल मिल जाएगा। एसएसएल सर्टिफिकेट को आपके डोमेन में कैसे इंस्टॉल करना है उसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो मैं बनाया हूँ इस सीरीज़ में, वो आगे वाले वीडियो में आप देख सकते हो। इसके अलावा जो नेक्स्ट है सॉफ्टवेयर वाला सेगमेंट, इस वाले सेगमेंट में हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो Softaculous ऐप इंस्टॉलर। इस वाले सॉफ्टवेयर से ही हम हमारे डोमेन में WordPress इंस्टॉल करने वाले हैं और इसी पर्टिकुलर चीज़ का जो ट्यूटोरियल है मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इसके अलावा यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें जैसे multi P H P manager, P H P peer package, तो ये सब चीज़ों में हमको ज़्यादा मतलब ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। पी एच पी अपग्रेड वगैरह का जो चीज़ है वो ऑटोमेटिकली होस्टिंग अपने साइट से करता रहता है, Hostgator अपने साइट से करता रहेगा, आपके पास ईमेल आ जाएंगे इसके रिलेटेड, तो आपको इसके ऊपर कुछ अलग से करने की ज़रूरत है नहीं। इसके अलावा अगर आप नीचे आते हो तो आपको एडवांस टैब में काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगे, प्रेफरेंसेस मिलेंगे, हाँ काइंड ऑफ, हाँ बस इतना ही। तो ये सारे यहाँ पे काफ़ी सारे टेक्निकल चीज़ें हैं जो आपको जानने की इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। एज ए बिगिनर आप जब WordPress में ब्लॉग बना रहे हो तो जितने भी मतलब जो मेन मेन चीज़ें वो मैंने आपको बता दिया, जैसे Softaculous हो गया, एसएसएल हो गया, फिर ईमेल अकाउंट हो गया, add on domain, Subdomain, file manager, इनके ऊपर आपके थोड़ा बहुत अगर जानकारी आप हासिल कर लेते हो, अच्छे से इनको समझ लेते हो, तो आने वाले दिनों में आपके जितने भी वेबसाइट्स है आप इस पूरे के पूरे होस्टिंग अकाउंट को खुद ही मैनेज कर सकते हो, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी अगर थोड़े बहुत आपको जो भी प्रॉब्लम्स होंगे वो आपका जो Hostgator का सपोर्ट है वो सॉल्व कर देगा, या फिर इंटरनेट पे आप अगर अच्छे से ढूंढ सकते हो तो वहाँ पे आपको उनका सोल्यूशन मिल जाएगा, या फिर मेरा जो फेसबुक ग्रुप है वहाँ पे भी आप क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हो, आप मेरे फोरम में भी क्वेश्चन पूछ सकते हो, ताकि मैं डायरेक्टली आपको आंसर देके आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर दूँ। इसके अलावा भी आप क्या कर सकते हो, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आपका जो भी सवाल है वो बता सकते हो मुझे, ताकि मैं वहाँ पे ही आपको रिप्लाई करके आपके प्रॉब्लम का सोल्यूशन दे दूँ। तो ये था एक बेसिक ओवरव्यू Hostgator का cPanel कैसा होता है। मैंने जितने भी Shared Hosting यूज इस्तेमाल किए हैं उनके सारे के सारे का जो cPanel होता है वो लगभग सिमिलर होता है। इंटरफेस थोड़ा बहुत इधर उधर होता है, बट ये जो बेसिक चीज़ है वो कॉमन होता है। मान लीजिए आइकन्स या फिर जो नेविगेशन है वो थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है, बट बाकी सारा चीज़ लगभग सेम ही है। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम हमारे डोमेन में WordPress को इंस्टॉल करने वाले हैं, क्योंकि हमारा जो डोमेन है वो रेडी है, उसमें हम अभी WordPress इंस्टॉल कर सकते हैं। और cPanel का जो Softaculous जो सॉफ्टवेयर है इसका इस्तेमाल करके हम बहुत ही आसानी से बस कुछ ही सेकंड में WordPress हमारे डोमेन में इंस्टॉल करने वाले हैं। तो चलिए फिर चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं WordPress कैसे इंस्टॉल करते हैं।